Hey guys, welcome to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ कि मैं घर में कैसे मैंगो की अचार बनाती हूँ। तो चलिए देखते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखें ताकि पूरी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर पाऊँ। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा तो please like, subscribe and share ज़रूर कीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के साथ जो बेल आइकन है उसको भी क्लिक करके रखिएगा ताकि मैं जब भी कोई रेसिपी डालूं आप उसे सबसे पहले देख पाए। और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि मेरा ये रेसिपी आपको कैसा लगा। तो चलिए देख लेते हैं कि आम के अचार बनाने के लिए हम लोगों को क्या क्या चाहिए। तो पहले मैंने कच्चे आम को नमक और हल्दी के साथ मैरिनेट करके उसको धूप में सुखा लिया है एटलीस्ट 2 दिन तक। उसके बाद मेरा आम ऐसा दिख रहा है। उसके बाद मैंने लिया है सरसों यानी कि मस्टर्ड सीड्स 2 स्पून। उसके बाद मैंने लिया है सौंफ 1 टेबलस्पून, मेथी दाना 1 टेबलस्पून, धनिया 1 टेबलस्पून एंड जीरा पाउडर मैंने लिया है 1 टेबलस्पून। उसके बाद सॉल्ट लिया है, हल्दी powder, amchur powder and Kashmiri red chilli powder. मैं गैस का फ्लेम ऑन करके कढ़ाई चढ़ा दूंगी और उस पर सरसों डाल के थोड़ा देर इसको चलाऊंगी। 20 सेकेंड बाद मैं इसको निकाल लूँगी एक प्लेट में। के बाद मैं इसको मिक्सिंग जार में ट्रांसफ़र करूँगी और इसको दरदरा पीस लूँगी। देखिए पीसने के बाद ये ऐसा दिखेगा। अभी मैं इसको एक मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र करूँगी। सेम प्रोसेस में मैं सारे मसाले एक एक करके फ्राई करके दरदरा पीस लूँगी और उसको मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर लूँगी। एक एक करके मसाले फ्राई करके ऐसे पीसने से अचार का मसाला अच्छा बनता है। अगर आपके पास टाइम कम हो तो आप सारे मसालों को एक साथ फ्राई करके भी ऐसे दरदरा पीस सकते हैं, लेकिन मैं प्रेफर करूँगी कि आप अगर एक एक करके मसालों को ऐसे फ्राई करके दरदरा पीसेंगे तो आपका अचार का जो मसाला है वो अच्छा बनेगा और बहुत दिन तक आप स्टोर भी कर पाएंगे।
आप मसालों को धूप में भी सुखा सकते हो। अगर धूप ना निकले तो आप ये प्रोसेस ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। इससे मसालों का जो मॉइस्चर है वो ड्राई हो जाता है। इससे आपके अचार बहुत दिन तक अच्छे रहेंगे। आज का मेरा ये वीडियो एक रिक्वेस्टेड वीडियो है, जो मेरे नेबर ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि मैं उनके लिए ये रेसिपी शेयर करूं। तो उनका नाम है सबके प्यारे रुनझुन बो। आप सबको thank you very very much कि आप सब मेरे सारे वीडियो को देखते हैं और उसे पसंद करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके रिक्वेस्ट पर भी मैं वीडियो बनाऊं तो नीचे कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा, मैं आपके लिए ज़रूर बनाऊंगी आपके रिक्वेस्ट पर वीडियो। इस मसाले पे मैंने BENGALI 5 स्पाइसेस का भी यूज़ किया है, जिसको हम लोग 5 फोरन बोलते हैं। इसके बाद आता है ऑयल गरम करने की बारी। यहाँ पे मैंने लिया है 1.5 cup of mustard oil. Mustard oil को अच्छे से हम लोग गरम कर लेंगे जब तक कि इसमें बुलबुले आने शुरू ना हो जाए। एक बार तेल से धुआं निकलना शुरू हो जाए तो हम लोग गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और उसको ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। तेल ठंडा होने तक हम लोग हमारे अचार का मसाला तैयार कर लेंगे। एक बार सारे मसालों को मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। इसमें मैं डालूँगी 1.5 टेबलस्पून ऑफ हल्दी पाउडर, 1.5 टेबलस्पून ऑफ कश्मीरी मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर यूज़ करूँगी मैं 1 टेबलस्पून। अभी इन सारे मसालों को मैं अच्छे से मिला लूँगी। इसमें और एक चम्मच मैं कश्मीरी में रेड चिली पाउडर ऐड करूँगी ताकि इसका रंग जो है और भी ज़्यादा खिल के आए। इसी के साथ मैं डालूँगी सॉल्ट 1.5 टेबलस्पून। याद रखें सॉल्ट ज़्यादा ना डालें क्योंकि हम लोगों ने सॉल्ट और हल्दी पाउडर के साथ ही मैरिनेट करके रखा था मैंगो को। तो अगर सॉल्ट ज़्यादा डाल देंगे हम लोग पहले से ही तो अचार का जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा। मसाला रेडी करते हुए हमारा तेल जो है वो भी ठंडा हो गया है। तो चलिए तेल के साथ मसालों को मिक्स कर लेते हैं। मैं यहाँ पे थोड़ा थोड़ा करके तेल डालूंगी और मसालों के साथ मिक्स करते जाऊंगी। हमारा मसाला बनके तैयार हो चुका है। अभी हम लोग इसमें ऐड करेंगे हमारे मैंगोस जो हम लोगों ने पहले से ही सुखा के रखा था। चलिए ये डाल दिया और इसको अच्छे से मिलाएंगे मसालों के साथ।
And it is almost ready. आप इस अचार को एक शीशे के जार में रखें और इसको धूप लगाते रहें ताकि ये अचार ख़राब ना हो। प्लास्टिक के जार में रखने से हमारा अचार जल्दी ख़राब हो जाता है, तो इसीलिए शीशे के जार में ही अचार को रखें। और क्या आपने नोटिस किया है कि मैंने यहाँ पे बिना विनेगर के ही अचार बनाया है, पर टेंशन मत लीजिएगा, ये अचार साल भर रख के भी आप लोग खा सकते हो, ये अचार ख़राब नहीं होगा। I hope मेरा ये अचार का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। Thanks for watching my video. Please hit the like button and the subscribe button. Also hit the bell icon to stay tuned. मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, bye bye.